ओम शांति। आज 14 जनवरी 1988 बाप दादा के अव्यक्त रूप के चले हुए मधुर महावाक्य, जिनका विषय है उदासी आने का कारण छोटी मोटी अवज्ञाएं। आइए इस पर अब हम मनन और चिंतन करें। आज बेहद के बड़े ते बड़े बाप, ऊंचे ते ऊंचे बनाने वाले बाप अपने चारों ओर के बच्चों में से विशेष आज्ञाकारी बच्चों को देख रहे हैं। आज्ञाकारी बच्चे तो सभी अपने को समझते हैं, लेकिन नंबरवार हैं। कोई सदा आज्ञाकारी और कोई आज्ञाकारी है, सदा नहीं है। आज्ञाकारी की लिस्ट में सभी बच्चे आ जाते हैं, लेकिन अंतर ज़रूर है। आज्ञा देने वाला बाप सभी बच्चों को एक समय पर एक ही आज्ञा देते हैं, अलग-अलग भिन्न-भिन्न आज्ञा भी नहीं देते हैं। फिर भी नंबरवार क्यों होते हैं? ये बाबा ने कहा कि मैं आज्ञाकारी बच्चों को देख रहा हूँ, फिर उसमें कहा नंबरवार आज्ञा बाबा देते हैं, परंतु फिर सब अपने अपने अनुसार करते हैं।
बाबा ने पक्का बताया हुआ है, हर चीज़ के लिए बताया हुआ है कि हर चीज़ में नंबर होते ही हैं।
हम्म,
ऐसा हो नहीं सकता कि नंबर ना हो। और उसमें भी फर्स्ट नंबर में ग्रेड में थोड़े होते हैं, मिडिल ग्रेड में कुछ ज़्यादा होते हैं, तीसरे का तो बाबा नाम ही नहीं लेता क्योंकि मालाएं दो ही बनती हैं।
थोड़े ज़्यादा,
उसी हिसाब से आगे बाबा स्पष्ट करेंगे।
क्योंकि जो सदा हर संकल्प व हर कर्म करते बाप की आज्ञा का सहज स्मृति स्वरूप बनते हैं, वह स्वतः ही हर संकल्प, बोल और कर्म में आज्ञा प्रमाण चलते और जो स्मृति स्वरूप नहीं बनते, अनेकों बार बार स्मृति लानी पड़ती है।
हम्म।
कभी स्मृति के कारण आज्ञाकारी बन चलते और कभी चलने के बाद आज्ञा याद करते हैं। क्योंकि आज्ञा के स्मृति स्वरूप नहीं तो श्रेष्ठ कर्म का प्रत्यक्ष फल मिलता है। वो प्रत्यक्ष फल की अनुभूति न होने के कारण कर्म के बाद याद आता है ये रिजल्ट क्यों हुई। कर्म के बाद चेक करते तो समझते हैं जो जैसी बाप की आज्ञा है उस प्रमाण न चलने कारण जो प्रत्यक्ष फल अनुभव हो वो नहीं हुआ। इसको कहते हैं आज्ञा के स्मृति स्वरूप नहीं है, लेकिन कर्म के फल को देखकर स्मृति आई। तो नंबर वन है सहज स्वतः स्मृति स्वरूप आज्ञाकारी, और दूसरा नंबर है कभी स्मृति से कर्म करने वाले और कभी कर्म के बाद स्मृति में आने वाले।
क्लियर कर दिया ना बाबा ने। हाँ।
तीसरे नंबर की तो बात ही छोड़ दो। दो मालाएं हैं, पहली छोटी माला है, दूसरी बड़ी माला है। आज्ञाकारी नंबर वन सदा अमृत वेले से रात तक सारे दिन की दिनचर्या के हर कर्म में आज्ञा प्रमाण चलने के कारण हर कर्म में मेहनत नहीं अनुभव करते, लेकिन आज्ञाकारी बनने का विशेष फल बाप के आशीर्वाद की अनुभूति करते हैं।
ये बहुत बाबा ने फाइन डिफरेंस बताया है। आज्ञाकारी ठीक है, लेकिन आज्ञाकारी का कर्म आज्ञा अनुसार होना चाहिए और उसका फल उसको कितना अच्छा मिलेगा कि बाबा की आशीर्वाद मिलेगी और उसको फील होगा उसका फ़ायदा, प्रॉफिट, क्योंकि कर्म अच्छा हो गया आज्ञा के अनुसार। और आज्ञा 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 तो सबके बुद्धि में रहता है, लेकिन कर्म करते समय आज्ञा भूल गए और कर्म करने के फ़ौरन बाद आज्ञा याद आ गई, क्योंकि वो प्राप्ति नहीं हुई, कर्म उतना श्रेष्ठ नहीं हुआ, मेहनत लगी, है ना। जैसे है परम धाम में बाबा को याद करो, अब एक तो परम धाम में स्मृति रख के बाबा को याद कर रहे हैं, एक भूल गए, फिर कहा ओहो मैंने बाबा को याद नहीं किया, स्मृति आई कर्म के बाद, तो ज़रा से फ़र्क के कारण से मेहनत भी हो गई, कर्म का फल भी नहीं मिला। इसको प्योर आज्ञाकारी कहेंगे और उसको बाबा कहते सदा आज्ञाकारी।
इसलिए दिल की दुआओं के कारण हर कर्म फलदायी होता है।
अब जैसे अंत समय भी होगा, बाबा कहते मैंने कहा हुआ है एक सेकंड का पेपर आएगा, उस सेकंड में आपको एकदम नष्टो मोहा होकर के ऊपर जाना है। अब आप वॉच कर रहे हैं कि वो हर वक्त ध्यान रखते हैं, वो सेकंड पता नहीं कब आ जाए। जब अचानक वो सेकंड आया तो जो तो सदा आज्ञाकारी होगा उस सेकंड में चले जाएगा, और जो थोड़ा सा अलबेला हुआ, बात तो सेकंड की है, वो सेकंड गुजर गया, उसके बाद आएगा अरे वो सेकंड गुजर गया तो गया। ये भाव है।
तो नंबर वन आज्ञाकारी आत्मा का हर कर्म रूपी बीज शक्तिशाली होने के कारण हर कर्म का फल अर्थात संतुष्टता सफलता प्राप्त होती है।
हम्म। हाँ। हम्म।
कई बार कई बच्चे अपने कर्म से स्वयं संतुष्ट होते हैं कि मैंने बहुत अच्छा विधि पूर्वक कर्म किया,
हम्म। हम्म।
लेकिन कहाँ सफलता रूपी फल जितना स्वयं समझते हैं उतना दिखाई नहीं देता, और कहाँ फिर स्वयं भी संतुष्ट, फल में भी संतुष्ट, लेकिन संबंध संपर्क में संतुष्टता नहीं होती।
हम्म। हम्म। ये बाबा ने बहुत ही बहुत ही सूक्ष्म बात बताई है कि कहीं तो फल जो है उसमें खुद संतुष्ट है, ठीक है, मैंने बहुत अच्छा, लेकिन उसका वो फल संतुष्टता का दिखाई नहीं देता। फिर बाबा कहते हैं खुद संतुष्ट भी हैं, फल भी दिखाई दे रहा है, लेकिन जो संबंध संपर्क वाले भी संतुष्ट होने चाहिए ना, बाबा ने कहा वो उनकी पूरी संतुष्टता नहीं दिखती कि कर्म मैंने अच्छा किया मुझे फल भी मिल रहा है, लेकिन संबंध संपर्क वाले जितने संतुष्ट होने चाहिए वो वो संतुष्टता का सर्टिफिकेट नहीं दे रहे। इसको बाबा ने बहुत ही गहराई से आगे एक्सप्लेन किया ऐसा क्यों है।
वर्तमान समय के प्रमाण
हम्म।
कई श्रेष्ठ आज्ञाकारी बच्चों द्वारा
हम्म।
कभी कभी कोई कोई आत्माएं
हम्म।
अपने को असंतुष्ट भी अनुभव करती हैं।
हम्म।
आप सोचेंगे
हम्म।
ऐसा तो कोई नहीं है जिससे सभी संतुष्ट हों।
हाँ।
कोई न कोई असंतुष्ट हो भी जाते हैं, लेकिन वो कई कारण होते हैं।
हम्म। हाँ, अब कारण सुनिए।
अपने कारण को न जानने के कारण मिसअंडरस्टैंड कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात, अपनी बुद्धि प्रमाण बड़ों से चाहना, इच्छा ज्यादा रखते हैं और वह इच्छा जब पूर्ण नहीं होती तो असंतुष्ट हो जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तीसरी बात,
हम्म।
कई आत्माओं के पिछले संस्कार, स्वभाव और हिसाब किताब के कारण भी जो संतुष्ट होना चाहिए वो नहीं होते।
हम्म। हम्म।
इस कारण नंबर वन आज्ञाकारी आत्मा आत्मा का व श्रेष्ठ आत्माओं द्वारा संतुष्टता न मिलने का कारण होता नहीं है, लेकिन अपने कारणों से असंतुष्ट रह जाते हैं।
हम्म। हम्म।
ये जो तीन बातें बाबा ने कही, पहला तो मिसअंडरस्टैंड कर लेते हैं। ये अन्य संबंध संपर्क में जो बाबा ने ऊपर कहा, वे लोग मिसअंडरस्टैंड करते हैं।
नहीं, जो श्रेष्ठ कर्म करने वाला वो वो देखता है कि मैं सब कुछ कर रहा हूँ फिर भी ये संतुष्ट नहीं है, है ना?
हाँ, तो
हाँ, तो उसको मतलब बाबा कहते हैं अंडरस्टैंड कर लेना चाहिए कि इसमें मेरी गलती नहीं है। और इसीलिए नेक्स्ट में बाबा ने आगे उसको एक्सप्लेन किया दूसरे में।
इसलिए कहाँ कहाँ दिखाई देता है हर एक से कोई असंतुष्ट है।
यानी बाबा ने कहा ना कि लोग कहते हैं ऐसा तो कोई भी नहीं है जिससे सब संतुष्ट हों। उसको बाबा ने एक्सप्लेन किया है कि कोई इच्छा रख के जाता है, ओवर ज़्यादा इच्छा रख लेता है, उसकी इच्छा डिज़र्व नहीं करता या ठीक नहीं है। तो जब उसकी इच्छा बड़ों से पूरी नहीं होती तो अपनी इच्छा पूरी ना होने के कारण से असंतुष्ट हो जाता है। तो कहा तो यही जाएगा ना, ये असंतुष्ट हो गया, इसका कारण ये है।
लेकिन उसमें भी मेजॉरिटी 95% के करीब संतुष्ट होंगे, 5% असंतुष्ट दिखाई देते।
हाँ। हाँ। अब बाबा कहता है परसेंटेज से देख लेना, ये जो अपने ही कारणों से असंतुष्ट हैं, इसलिए कहने में आ जाएगा ऐसा तो कोई भी नहीं है जिससे सारे संतुष्ट हों।
तो नंबर वन आज्ञाकारी बच्चे मेजॉरिटी तीनों ही रूप से संतुष्ट अनुभव करेंगे।
हाँ। हम्म।
वो तीनों रूप कौन से बताए बाबा ने?
यानी एक अपने से और एक जो संतुष्ट, और फिर दूसरे भी संतुष्ट।
हाँ, फल में भी संतुष्ट, संबंध संपर्क में भी,
95% अगर संतुष्ट है तो उनको संतुष्टि महसूस तो होगी कि अपने कारण से नहीं हो रहा तो अलग बात है। हाँ।
और सदा आज्ञा प्रमाण श्रेष्ठ कर्म होने के कारण हर कर्म करने के बाद संतुष्ट होने कारण कर्म बार बार बुद्धि को, मन को विचलित नहीं करेगा कि ठीक किया व नहीं किया।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ, होता ना बीच में, अच्छा मैं इससे अच्छा कर लेता, बाबा कहता वो नहीं होगा, क्योंकि 99% की 95% की सर्टिफिकेट मिल जाती है संतुष्टता की। हाँ।
सेकंड नंबर वाले को कर्म करने के बाद कई बार मन में संकल्प चलता है कि पता नहीं ठीक किया व नहीं किया, जिसको आप लोग अपनी भाषा में कहते हो मन खाता है कि ठीक नहीं किया।
हाँ। हम्म। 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 हाँ।
तो नंबर वन आत्मा कर्म के संबंध में आने वाली है, इसलिए सदा हल्की है।
हाँ।
नंबर वन आत्मा हर कर्म में बाप दादा द्वारा विशेष आशीर्वाद की प्राप्ति के कारण हर कर्म करते आशीर्वाद के फल स्वरूप सदा ही आंतरिक विल पावर अनुभव करेगी, सदा अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करेगी, सदा अपने को भरपूर अर्थात संपन्न अनुभव करेगी। कभी-कभी कई बच्चे कहते हैं ना मालूम क्यों आज अपने को खाली खाली समझते हैं।
हाँ। हम्म।
कोई बात भी नहीं हुई है, लेकिन संपन्नता व सुख की अनुभूति नहीं हो रही है। कई बार उस समय कोई उल्टा कार्य या कोई छोटी मोटी भूल नहीं होती है, लेकिन चलते चलते अनजान व अलबेलेपन में समय प्रति समय आज्ञा के प्रमाण काम नहीं करते हैं।
अब बाबा ने एक गहराई बताई है कि कहते हैं खाली खाली है, और नोट करते हैं कि मेरे से कोई भूल भी नहीं हुई और फिर भी खाली खाली महसूस करते हैं। उसका बाबा ने कारण बताया, बहुत अच्छा कारण बताया।
पहले समय की अवज्ञा का बोझ किसी समय अपनी तरफ खींचता है, जैसे पिछले जन्मों के कड़े संस्कार स्वभाव कभी-कभी न चाहते भी अपनी तरफ खींच लेते हैं।
हम्म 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 हाँ
ऐसे समय प्रति समय की की हुई अवज्ञाओं का बोझ कभी-कभी अपनी तरफ खींच लेता है,
हाँ हाँ। अब देखा बाबा कहता उस समय नहीं की, लेकिन जो समय प्रति समय करते रहे हो उसका बोझ कभी कभी अपनी तरफ खींच लेता है। और जैसे कहा पिछले जन्मों का तो कईयों का देखा है कि ठीक चल रहे हैं, अचानक उसको लौकिक घर से बुलावा आ गया है, वो खुशी खुशी जाता है कि मैं अपना हिसाब करके वापस आता ही नहीं। तो पिछले जन्मों का ऐसा कड़ा हिसाब किताब होता है, उसको खींच लेता।
क्योंकि कोई भी हिसाब किताब चाहे इस जन्म का चाहे पिछले जन्म का, लगन की अग्नि स्वरूप स्थिति के बिना भस्म नहीं होता।
हम्म। अब बाबा ने ये खास बात बताई है, ये जो बाबा कहता है अग्नि स्वरूप बनो, ज्वालामुखी स्वरूप बनो, लगन की अगन रखो, उसके बगैर भस्म नहीं होगा, छिप जाएगा, थोड़ी देर के लिए दब जाएगा, फिर आ जाएगा। जैसे आप देखते हैं कि योग लगाने बैठते हैं, अच्छा अच्छे लक्ष्य से बैठते हैं, भावना से बैठते हैं, फिर क्या होता है, कोई पिछली बात बुद्धि के अंदर घूमने लग जाती है। वो क्यों अभी भस्म नहीं हुई है, इसलिए बाबा कहता है कि उसको भस्म करो।
सदा अग्नि स्वरूप स्थिति अर्थात शक्तिशाली याद की स्थिति, बीज रूप लाइट हाउस माइट हाउस स्थिति सदा न होने के कारण हिसाब किताब को भस्म नहीं कर सकते हैं,
हाँ हाँ, फिर क्या है कि स्थिति स्ट्रांग नहीं है तो हिसाब किताब भस्म नहीं होता, और भस्म नहीं होता इसलिए स्थिति स्ट्रांग नहीं बनती।
इसलिए रहा हुआ हिसाब अपनी तरफ खींचता है। एक होती है पाप करना व कोई बड़ी भूल करना, दूसरी छोटी छोटी अवज्ञाएं भी होती हैं। जैसे बाप की आज्ञा है, अमृत वेले विधि पूर्वक शक्तिशाली याद में रहो, तो अमृत वेले अगर इस आज्ञा प्रमाण नहीं चलते तो उसको क्या कहेंगे? आज्ञाकारी या अवज्ञा। हर कर्म कर्म योगी बन करके करो, निमित्त भाव से करो, निर्माण बन के करो, ये आज्ञाएं हैं। ऐसे तो बहुत बड़ी लिस्ट, लेकिन दृष्टांत की रीति में सुना रहे हैं। दृष्टि वृत्ति सबके लिए आज्ञा है। इन सब आज्ञाओं में से कोई भी आज्ञा विधि पूर्वक पालन नहीं करते तो इसको कहते हैं छोटी मोटी अवज्ञाएं। अगर जमा होता रहता है तो ज़रूर अपनी तरफ खींचेगा ना। इसलिए कहते हैं जितना होना चाहिए उतना नहीं होता। तब पूछते हैं ठीक चल रहे हो तो सब कहेंगे हाँ। और जब कहते हैं कि जितना होना चाहिए उतना है तो फिर सोचते हैं। इतने इशारे मिलते, नॉलेजफुल होते, फिर भी जितना होना चाहिए उतना नहीं होता। कारण पिछला व वर्तमान बोझ डबल लाइट बनने नहीं देता। कभी डबल लाइट बन जाते, कभी बोझ नीचे ले आता। सदा अतीन्द्रिय सुख व खुशी संपन्न शांत स्थिति अनुभव नहीं करते। बाप दादा के आज्ञाकारी बनने की विशेष आशीर्वाद की लिफ्ट के प्राप्ति की अनुभूति नहीं होती है।
इसीलिए किस समय सहज होता, किस समय मेहनत लगती है।
यानी बाबा ने आज्ञाकारी जो बाबा ने वरदान दिया हुआ है उसको पालन करने से कितना सहज और कितना प्राप्ति स्वरूप बनेंगे, खुश रहेंगे। और अगर बीच-बीच में आज्ञा पालन कर रहे हैं लेकिन उस संपूर्ण रीति से नहीं कर रहे हैं, ढीले ढाले कर रहे हैं, तो उसके कारण से पिछले विक्रम विनाश नहीं होते, वो खींचते हैं तो उदासी आती है।
नंबर वन आज्ञाकारी की विशेषताएं स्पष्ट सुनी, बाकी नंबर टू कौन हुआ?
हम्म। हम्म।
जिसमें इन विशेषताओं की कमी है वो नंबर टू और दूसरे नंबर माला के हो गए।
हाँ। हाँ।
तो पहली माला में आना है ना,
हम्म।
मुश्किल कुछ भी नहीं है। हर कदम की आज्ञा स्पष्ट, उसी प्रमाण चलना सहज हुआ या मुश्किल हुआ। आज्ञा ही बाप के कदम है, तो कदम पर कदम रखना तो सहज हुआ ना। वैसे भी मैं सोचती हूँ यहाँ तक आप थोड़ा सा स्पष्ट करेंगे। जो बाबा ने कहा कर्म का फल, आशीर्वाद, आंतरिक विल पावर, इन चीज़ों का आप थोड़ा एक अतीन्द्रिय सुख।
देखिए, जिसको बाबा कहते हैं ना सूक्ष्म पाप, तो यहाँ बाबा ने सूक्ष्म पाप नहीं शब्द यूज़ किया, छोटी मोटी अवज्ञाएं। तो देखिए, आज्ञाकारी जो होता है वो कोई भी अवज्ञा नहीं करता।
हाँ।
तो कई बार ये होता है कि आज्ञा का पालन हम कर रहे हैं, लेकिन उसकी जो स्पिरिट होती है ना आज्ञा पालन की, उसमें थोड़ा ढीला रहता है। जैसे बाबा हमारे को जो भी आज्ञा देता है हमारे कल्याण के लिए देता है। वास्तव में आज्ञा का मतलब बाबा श्रीमत देता है और बड़ी राय के रूप में देता है। बाबा कहता है मैं कभी ऑर्डर भी नहीं करता, ऐसा करो। क्यों कि अगर भगवान ऑर्डर करे और हम उसका उल्लंघन कर दें तो बहुत बड़ा घाटा पड़ जाता है, बहुत बड़ी बात हो जाती है, बहुत बड़ा पाप हो जाता है, है ना। कोई बहुत बड़ा व्यक्ति मान लो, कोई साधारण व्यक्ति किसी की बात को आगे पीछे कर दे और बात है, अगर कोई राजा के हुक्म का उल्लंघन कर देता था तो उसका सर कलम कर देते, गर्दन ही काट देते थे। हमेशा आप देखेंगे राजा के आगे लोग कुछ बोलने भी चाहते थे तो पहले कहते थे, जान की अमानत पाऊँ तो कुछ अर्ज़ करूँ, अगर मेरी बात से राजा नाराज़ हो जाए तो मुझे मार ना देना, जान की अमानत। ये शब्द यूज़ होता था, अमानत पाऊँ तो मैं कुछ अर्ज़ करूँ कि हे भगवान महाराज, जो मैं कहने जा रहा हूँ अगर कुछ आप अच्छा ना हुआ, कोई कड़वी बात हो गई या कुछ ऐसी आपको पसंद ना आए, नहीं तो राजा सीधा कहते थे इसका सर कलम कर दो।
जान की
इतनी पावर थी। भाव ये है द्वापर के राजाओं में। तो इसलिए बाबा कहते हैं भगवान की अवज्ञा कोई कर दे तो आपको पता है बाबा ने स्लोगन क्या दिया हुआ है, गुरु का निंदक ठोर न पाए। तो अवज्ञा बहुत बड़ी निंदा है, क्योंकि एक करेगा उसके देख के दूसरा करेगा तो अनेक लाइन लग जाएगी। अवज्ञा करने वाला अवज्ञाकारियों का एक निमित्त बन जाता है। बहुत बड़ी चीज़ है। और भगवान की हर आज्ञा या श्रीमत कल्याणकारी है। अगर मैंने जरा सी भी पालन ना की तो कितना घाटा है। जैसे बाबा ने कहा हुआ कि संगम युग मोस्ट वैल्यूएबल युग है, थोड़ा सा युग है, इसका एक एक सेकंड पद्मा पदम की प्राप्ति करवाने वाला है। और बाबा कहता है अगर मैं सबको खड़े होकर के पूछूं क्या क्या तुम एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करते हो, तो कई निकल आएंगे जो कहेंगे एक सेकंड क्या होता है बाबा, वो तो हो ही जाता है ना। तो अब अवज्ञा तो हो गई ना, बोझ तो चढ़ गया ना। इसलिए आप किसी तेज स्पीड से जा रहे हैं, ज़रा आप दो सेकंड के लिए भी रुक गए, बाकी तो आगे निकल जाएंगे, आप पीछे रह जाओगे। और रुकने का संस्कार फिर बार बार कभी कभी और भी रुका देगा। तो सारी बात बाबा ने स्पष्ट की है, इसलिए वो घाटा बहुत है। तब बाबा ने कहा क्या होता है कि पता भी नहीं लगता, फिर अलबेलेपन में अवज्ञा करने की आदत पड़ जाए ना तो पता भी नहीं लगता कि मैं अवज्ञा कर रहा हूँ। फिर व्यक्ति कॉम्प्रोमाइज़ कर लेता है, अच्छा चलो जो पद मिलेगा मिल जाएगा, सतयुग में तो प्रजा भी सुखी रहती है, है ना। इस तरह के ख्याल आने शुरू हो जाएंगे। तो बाबा की तो बड़ी आज्ञाएं हैं, जहाँ तक जियो तहाँ तक ज्ञान अमृत पियो, मुरली सुनो तो अटेंटिव सुनो, योग में बैठो तो पूरा ध्यान लगे। बाबा ने अमृत वेले का तो एग्जाम्पल ही दे दिया कि अमृत वेले प्राप्ति का समय बाबा भंडारे खोल के बैठा, कोई आया पहले तो ढीला ढाला आलस के आया, बैठ भी गया तो निमित्त मात्र बैठ गया, जो उस वक्त प्राप्ति करनी चाहिए वो नहीं की, संकल्प और तरफ चला गया, अवज्ञा हो गई ना, उसका फिर बोझ चढ़ जाता है।
वैसे भी सभी सच्ची सीताएं हो, सजनियां हो, तो सजनियां कदम पर कदम रखती है ना, ये विधि है ना। तो मुश्किल क्या हुआ, बच्चे के नाते से भी देखो, बच्चे अर्थात जो बाप के फुट स्टेप पर चले, जैसे बाप ने कहा ऐसे किया, बाप का कहना और बच्चों का करना, इसको कहते नंबर वन आज्ञाकारी।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो चेक करो और चेंज करो। अच्छा, चारों ओर के सर्व आज्ञाकारी श्रेष्ठ आत्माओं को सदा बाप द्वारा प्राप्त हुई आशीर्वाद की अनुभूति करने वाली विशेष आत्माओं को सदा हर कर्म में संतुष्टता सफलता अनुभव करने वाली महान आत्माओं को सदा कदम पर कदम रखने वाले आज्ञाकारी बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते।
हाँ।
ये थी बाबा की आज की मुरली 14 जनवरी 1988। और मुरली में बाबा ने आज्ञाकारी बच्चों को देखा, पैरामीटर दिया, हमें सतर्क रहना है, छोटी छोटी आज्ञाएं अवज्ञाएं करने से बोझ इकट्ठा होता है जो आत्मा की खुशी को गायब कर देता है। ओम शांति।